विनन्ती करिये छे देव म्यूनिसिपल काउंसिल ना प्रमूख अने काउंसिलर्स ने केति वो माननीय प्रधान मंत्रीची नुँ स्वाकत सन्मान करे पस वो गया हूं अने आचे देव म्यूनिसिपल काउंसिल ना प्रमूख अने काउंसिलर्स नी टीम जेवो स्वाकत करी रहाचे माननीय प्रधान मंत्रीची नुँ हवे विननती करिये छिए दीवदमन दादरा आने नगर हवेली ना पूर्व सांसद श्रीयों ने के तेवो माननीय प्रथान मंत्रीचीनु स्वागत सन्मान करे पूर्व सांसद श्रीयों आजे आपनी वच्चे विवीद राजकिय पक्षो ना प्रतिनीथियों पन उपस्तित शे विननती करिये छिए दादरा आने नगर हवेली ना बारती या जनता पार्टी ना प्रतिनीथियों ने के ते वो माननीय प्रथान मंत्रीचीनु स्वागत करे दादरा आने नगर हवेली ना भारती या जनता पार्टी ना प्रतिनीथियों के ते ते प्रतिनी ना भारती या जनता प्रतिन दाद्रा अने नगर हविलिन्या अन्य राज्किय पक्षो ना प्रतिनिधियों ने के तेवोपन आ उसरे माननिय प्रधान मंत्री श्री नू अभिवादन करे। विदंती करिये छे दमळ अने दीव ना भारतिय जनता पाटी ना प्रतिनिधियों ने के तेवो माननिय प्रधान मंत्री श्री श्री नू स्वागत करे। अभिवादन करे। आजे दमळ अने दीव ना अन्या राज की अपक्षो ना प्रतिनिधियों। मंच परामंत्रेत करिये छे दादरा अने नगर हवेली ना सरपंच श्री ने के तेवो माननिय प्रधान मंत्री श्री नू स्वागत करे। मंच परामंत्रेत करिये छे दमळ अने दीव ना सरपंच श्री ने के तेवो माननिय प्रधान मंत्री श्री नू स्वागत करे। अधनिय प्रधान मंत्री श्री ना स्वागत सत्कार माटे संग प्रदेश ना सव कोई उद्सुक छे त्यारे विननती करिये छे दादरा अने नगर हवेली ना होटल असोसियेशन अने इंडस्ट्री जना प्रतिनी धी मंडल ने के तेवो माननिय प्रधान मंत्री जी नू अभिवाधन करें दामण अने दीव तेमच दाद्रा ने नगरहविली ना होटल एससीएशन अने इंडस्ट्रीज ना प्रतिनिधी मंदर द्वारा थै रहुंचे स्वागत स्त्री सशक्ती करणने साचा आर्थमा चरितार्थ करनार आपना लाडीला प्रधान मंत्री श्री नू भाववबी नू स्वागत करशे संग प्रदेश ना विमेन एंड़ीयो ना के टलाक महिला प्रतिनिधीयो साचार्थमा प्रदानमंत्रिश्री त्री सशक्तिकरणने चरितार्थ करुछे त्यारे महिला प्रतिनिधियो द्वारापण सेल्वासान आगणे खुब-खुब स्वागत एक भारत स्रेश्ट भारत नहीं विचार द्रष्टी ने साकार करी रहेला माननिय प्रदानमंत्रिश्री नुँ स्वागत करवा भारत भर ना विविद समाजिक मंड़ो पन उजसुक छे मंच पर आ मंत्रेत करिये छिए दादरा आने नगर हवेली ना विविद समाज ना प्रतिनी धियो ने के ते वो माननिय प्रधान मंत्र श्रीनु स्वागत करे विविद तामा एक ताय आपनी संस्क्रूती चे अन्या विविद समाज ना प्रतिनी धियो द्वारा स्वागत थै रहुँँचे अन्य हव्या मंत्रित करिये चे दमल अने दीव ना विविद समाज ना प्रतिनी धियो ने कि ते ओपन माननिय प्रधान मंत्री जी नुश्वागत करें आरोग्यम सर्वदा विवीद समाजना प्रतिनी धियो द्वारा तेमना मंडल ना आगेवानो द्वारा थे रहें चे परंपरागत रीते भावबी नुश्वागत रदैनो उमलको चे लागणी चे आपना माटे माननिय प्रधान मंत्री श्री आरोग्यम सर्वदा अहिना इंडियन मेडिकल एसोसेशन ना पदाधी कारियों ने विननती करिये चे के तेवो आक्षणे माननिय प्रधान मंत्री श्री नुँ अभिवाधन करें मेडिकल एसोसेशन ना पदाधी कारियों आन्य हव्याम पमत्री श्री करिये थोरं मार्ना विद्ध्यार थियों के जेंने भविश्यमा आम मेडिकल कॉलेज नी बेट नो भारत नों युवा पेडी चे भारत नूँ बविश्य चे वा युवान द्वारा थैरयों चे स्वागत खुब खुब आभार धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी जी का विजन है बच्चों को पढ़ाई, युवाओं को कमाई, किसानों को सीचाई और मुजूर्गों को दवाई ऐसे चहुमों की विकास की दिशा में संगप्रदेश, दीव, दमण, दागरा इवं नगर हवेली के लोगों के जीवन में भी आमूल परिवर्तन हुआ है और वे सब भी आज माननिय प्रधान मंत्री जी का धन्यवाद करना चाहते हैं माननिय प्रधान मंत्री जी से निविदन करते हैं कि वे विभीन योजनाओं के लाभार्थियों की खृतक यता का स्विकार करें सबसे पहले मंचपरा मंत्रित करते हैं आयूश्यमान भारत के लाभार्थियों को और अब पढ़ारेंगे प्रधान मंत्री आवास योजना ग्रामेड एवं शहरी के लाबार्थियों को प्रधान मंत्री आवास योजना 2022 सक्ट सब के लिए घर का घर जिन्होंने बनाने का संकल्प किया है वैसे हमारे प्रधान मंत्री जी का अभिवादन करती हुई और अब मंत्री करते हैं वन अधिकार प्रमापत्र दिये गए बहुत बहुत धन्यवाद और अब वन अधिकार प्रमापत्र दिये गए लाबार्थियों का मंच पर स्वागत करते हैं और प्रधान मंत्री जी ने सिल्वा साके पिछले दोरे में आधिवासी परिवारों को जमीन के पट्टे दिये थे इनमें से कुछ लाबार्थि प्रधान मंत्री जी का धन्यवाद करते हैं और अब कौशल विकास के लाबार्थियों को मंच परामंत्रित करते हैं वो भी माननिय प्रधान मंत्री महोदय का अभिवादन करना चाहते हैं। कौशण विकास युवाओ के लिए प्रधान मंत्री कौशण विकास योजना के ये लाभार्थी हैं. और अब मंच्परा मंत्रित करते हैं th sageil cultivators, समोद्री सीवार के लाभर्थी, दीव के लोगों ने अपनी आई बढ़ाने के लिए एक नया काम शुरू किया है सी विड कल्टिवेशन और वे अपनी पहली फसल से बनाया एक उत्कृष्ट नमूना प्रधान मंत्री जी को अरपन करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद प्रधान मंत्री जी आपका भी धन्यवाद दीव, दमण, दाद्रा एवं नगर हवेली संगप्रदेश समगर भारत की विकास यात्रा में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं अपनी कार्य कुशलता से इन दोनों संगप्रदेशों की काया पलट करने का बीड़ा जिन्होंने उठाया है वो है यहां के लोगप्रिय प्रशासक माननिय श्री प्रफूल पटेल जी आमंत्री करते हैं इन संगप्रदेशों के माननिय प्रशासक श्री प्रफूल पटेल जी को आपके स्वागत प्रवचन के लिए खारत मता की थांग प्रदेश नाटनागर हवेली और दमण दिवना इप्यास नी आ आइप्यास ही कडिये प्रवादन दिवनी चाहए अपने सेवने मातर श्रंकरव आपना प्रेणा स्थोथ्रे के अपना लाडी ला रेता माधरनिय शंधेश प्रधानमंत्री स्री आजे आपने आगणे प्रधालेला चाँ झिभिज्ण मंठ्री श्री है आग नहीं कुड़ के शुटव पिशेश लागणी है । आग दो आग मतने छिला बे बर्श्मा भीषुला इसागी ञुट ऐने शुटवागा करी आजा दीना शित्टेर वर्ष सुधी कोई प्रधार मंत्री ऐसे संग प्रदेश ने आतनी मुलाका नदी करी आई इतियास ने पहनी किना चे मात्रदेश अंगा करा हमा अच्छोथी मुलाका जारे जारे आए आपने नभी गेड़ सोकाद आपी सिर्ण तादरा नगर हमें लेना प्रथम प्रवास पर्मियास सामाजी करिवट्टर अन्य सामाजी कुछ थान ने घ्यान माराखे अन्य जिवी दियोजना उन्हों प्राइडम किरा दो अन्य लाभार्थियों ने लाभान बिट करया आदे अधर ने प्रधान मंत्री फ्री ए घूब संबेट ना साथे शेवाद अन्य ग्राम जनों ने प्रधान मंत्री उचिम्रा योजना एठा लगबग अग्यार हजार जेटला गैस कनेक्शन आपयाद एस शिवाग प्रधान म प्रधान मंत्री श्री ये बार वर्ष्टी आपने समक्स परतर प्रश्ण हो तो जमीन नादे हको हता जंगे जमीन नादे हको हता ये हक छिला बार वर्ष्टी फरतर हता आज ये प्रधान मंत्री श्री अभी गत्मुला का दर्म्याद एक चातके चैने सोच येपना मारा अजिना से घरी भाई रहनों ने को ताना हक अपनू काम पुरूँ करियो होता है नित्रो आशिवाएं अनेक कामों अने प्रधान मंत्री से ने कुपाद रश्री ना काने आप विस्तार्ना विकास ली चिंता करवाना कावेरे आए विस्तार जा पिडित, सोशित, बंचित अनि गरिवों मा एक अनेर उस्छान वातावरन भी आप एक ये प्रक्तेक्स निहर हिसा निहर हिसको तो आविशार जन मेर्दी अने कंजति नहर्वाद मंत्री श्रक्सर्ण कर अपना लादी लादी ना समझी कि जमने गरीबों नी पीडा ने खूब नजी कि समझी छे तेमना दुखुमा भागीदार समा शतत्त प्रहेच शिल रहा शे गरीबी वेंगना ने पीडा समझी अने आज सम्झें ने भलस होती एकले आयुश्रिमान भारत योजना फित्योगान ने देशना पत्रहात करोड नागरीगों ने आनों पंद सेवालू लाब प्रणार्शा जित्यों मने कहता आनन कायग अनर मने जड़ावता आनन कायग ज़िए आई उसमार भारत योजना इसले के सामान ने ने लोग टेज्या मोधी केर्योजना थारी दारी पूर्ण करवा बाविल चे वित्रों हाष्ट माइं आ योजना खरेखर गरीबों बाटे आशिर वातों अनि इत्ला माटे आविस्टान लोगों बनामादरिया पिर्हां मंतरी स्री ने पर्तुक बंजन रिवाँ सब्तों धी कोतार आधर खाव फ्रगट करें लोगों नाम अने कि वी जोजना होना माध्यम से देशना साधार नागरीक माधे अउसर पूड़ो पाले तेना सामर्स देखर ने हुजाएं करें इना हां अ आत मेला आथ इस्वास दिला लेगे तेना मंजने उजली तक हुपी करें चाहें के खेडूत होई बहिडा होई युवान होई इसाधार नागरीक होई तो आधली तुद्धानमुत्री श्री जैंडे हंने संगित्भतेश माधे वीवाना माड़ी आ खेडूत्री बाबत धेडूत्री बाबत उज्जावत जगर्दी बाबत भूते की विकास्ती बाबत होई सामाधी की दिकास्ति बाबत होई, हम तमाम बाबतों माते विशेश लागणिया दे भाव साथे, अनेक जोजनाव मंदूर करी, प्रदेश ने प्रदेश ना नागरिकों के गवरान्वित करया से, एवा अपना परमादलिया, सक्धे मर्हान मंदरी स्री लू, वो नंत मस्त के पंदन करी, अभिवेटन करी, इन रजय कुरुवक सागतों, आसाथे, आविश्लार ना प्रजाप्रिया सांसर, बाई स्री नटू भाई, दमन्दी ना लोग्रिया सांसर, बाई स्री लादू भाई, बलसार ना लोग्रिया सांसर, बाई स्री केसिपटे, अपना परोसी मार पालकरन संचर बाईश्री राजयंद्रमाई गावेची, बन्ने संगप्रदेश ना इल्लापंचार ना सनमानिय प्रमुक्षरियों, संगप्रदेश ना नगरपालिकाना अध्यक्षिच्रियों, सोव चुन्ताय ना जलपृति निदियों, सोव सर्पंच मीत्रों, स्वातांत मारा सेनानियों, मोटी संग्जामा पदारेशा, मारा सव आध्ननिय वडीलों, मातावेलों, लाबार्दी भाईयों, दिव्यांक मित्रों, उद्यो कुरुन आगेवानों, मारा वाला कामदर मित्रों, चेना मात्र में सदाय विशेष प्रेम चे, अध्यक्षिच्च्च्च और परिखे लिखने समयं, मातावेलों, एकतावी संग्षिच भाईयों, मातावाद, चे रचांडे के बाईयों, चेना में सद्मातना आगें酒, अध्यक्ष, ऩाब चाहिया, इसद्व्यांक मातावेखीशा, मातना माताथी, माक्रम मात्रम। माकरम, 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 अबार दल्यवार. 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 आपनी मोधी सरकार चार वरस्माँ करीने बताई जा मित्रों, ना भूलकाओ मते अंगणवाली के बाल वाली के नंद घर एतमे जो घर जोजो मारी अपील चे एमा भी जेमार एम्पिलार्स की माथी अमाई दमन मां सब्सक्राइब करने राशियोग दाना पिजे मित्रों, अंतराष्ट शेत्रे आजे भारत जे गवरावने मान समान प्राप्त्य उचे, तेनो पूरा अपना आदर्णिया प्रथान मंत्री ने जाई छे, आजे चेन होई के पाकिस्तान भारत नी जे अख़्ोमा आख नाखिय ने वाद करे चे, टुकलाम तेनो ताज उधान प्लास्टिक एंजिरीन कोलेज नसीन कोलेज गणा समय इत्ती सरू करिद्यामा आवीचे प्लास्टिक एंजिरीन कोस्ट मां दमनी एंजिरीन कोलेज मां सरू करिद्यामा आपानाँ जे बरातन इत्यास मां पहली वार कोई सरकर अव करिया करिद्यामा आवीचे प्लास्टिक एंजिरीन कोई सरू करिद्यामा आपानाँ प्लास्टिक एंजिरीन कोई सरू करिद्यामा आवीचे के तेमना मार्गरेट सनन बनने प्रदेश मां विकास बुले टेन नी गति थी थाईरोचे अने आवना दियोसों मा पान भीजा घणा विकासों न काम आपना प्रदेश मां थवनाचे बेटी बचाओ, बेटी बढ़ाओ, सौंस्ता प्रदभ्यान, सबका साथ सबका युकास अब की बार फीर मोदी सरकार बात माता की बन ड़ोथ बहुत-बहुत धन्यवाद माननिय सांसद श्री और अब आमंत्रित करते हैं द्हाद्रा व नकरफ Abg eco के मारनिय सांसर्द श्रीनटू भाई पटेल को आपके उद्बोधन के लिए पाराणी की स्स्वी प्रदान मंत्री दिमा नरंद्र भाई बोधी जी दम्मन दीव के मसासा प्रफुल भाई पटेल जी दम्मन के सांसाथ लालू भाई पटेल जी बलसाड के सांसाथ श्रिमान किसी पटेल जी बालगार के सांसाथ राजंद्र गावित जी आज दादरा नगर हवेली पे इतनी बड़ी जन संख्या में दादरा नगर हवेली और वलसाड पालगार से और दम्मन दीव से आये सभी भाईयों और बेहनों और यहां उपस्तित सभी मेडियागाण आज मान्या प्रदान मंत्री जी ने नरेंद्र भाई जी ने जो भेट दी है मेडिकल कॉलेज कि जो दादरा नगर हवेली और दम्मन के अंदर नव सीट साथ सीट के लिए लड़ाई करते थे आज 150 सीट के मेडिकल कॉलेज मान्या प्रदान मंत्री जी ने दादरा नगर हवेली को दीए है वित्रो आज का दीन ऐसा दीन है मैं ऐसा मानता हूँ दादरा नगर हवेली 1954 में आजाध हुआ था उसे बड़ा दीन आज का दीन नहीं हो सकता ऐसा मैं मानता हूँ दादरा नगर हवेली में जबी मान्या प्रदान मंत्री जी नरेंदर भाई मोदी जी आये थे दो अरजाद 14 में चुनाव के समाई कहा था कि मैं सिधा दादरा नगर हवेली को द्यान रखूंगा वो पुरा दीख रहा है दादरा नगर हवेली के अंदर भारा सरकार की जितनी भी योजना है आई सुमान भारत में ओगान चालिस परिवार को फाइदा मिलने जा रहा है दाबर्थी को उजवाला इसकिम से माध्यम से सोला हज़ार परिवार को गेस सिलिंडर दिया गया है इसी तरह से नगरपाली का विस्तार में पाइपलाइन से भी गेस का काम का चालू है गुजरात गेस से प्रदान मंत्री आवास योजना में ग्रामिड में 5708 गार दिया गया है और भी काम चालू है और हमारे नगरपाली का विस्तार में 2700 से जादा प्रदान मंत्री आवास योजना का का काम चालू है स्वास्त मिश्तान में 22,000 से जादा टोलेट देने का काम बारा सरकार के तरफ से किया गया आज नगरपाली का विस्तार में आज लोकरपन होना है और फिल्टर स्किम सामरवानी डोकमड़ी और नरोली विस्तार में जो पानी पीनी की जो समस्य थी वो आज मान्या प्रधान मंत्री जी का हस्ते लोकरपन होगा और हमारे यहां रिवारपन डेलोपेंड डादरा नगर हवेली में दमन गंगा नदी के उपर जो रिवारपन है वो ऐसा रिवारपन बनाये गया मन्या प्रफुल भाय पटल जी का उसमें बहुत बड़ा योगदान है उनका विविया अभार मानता हूं दमन गंगा ब्रीज के उपर तीस ब्रीज नई बनाये गए जंगल की जमीन आदिवसी समाज पर आदिवसी समाज माटे मन्या प्रधान मंत्री जीए ना हस्ते गया वर्षे ने आवक्ते चार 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 हजार थी वधारे जमीन आप पट्टा आपकानू काम करवामा आई वो से जेमके आर साइन्स अने कमर्शनी कोलेज जहरे नरेंद्र भाय गुजरात ना चीफ मिनिस्टर अता त्यारे आमें दाद घंधे नगरमा गिया आता एक्कत ने आज ए मेडिकल कॉलेजेश बंड़ 150 सिटनी मेडिकल कॉलेज दादरह नगर हवैली ने कि मैं मनेप अन्ants वंद्री शाला का इतना अबार मानता हो जनता की तरफ से मैं यहां आंगा सभी जनता को कहूंगा कि जबी मैंण्यप्रधान मंतरी जिने नरेंद्र भाई ने हमको इतनी बड़ी बेट दी है तो मेरी सभी को नम्बरा अनुरोध है कि आप जगा पे खड़े होके परदान मंतिरी से परदान मंतिरी को ताली बजा के स्वागत करेंगे हम सबी लोग पंडाल में खड़े हो जाए और ताली बजा के पधान मंतरी का स्वागत करिए जीनों ने हमको इतनी बड़ी बेट दी है जो दाद रानकर हविली में और दम्बन दीव के लिए इतियास के पन्ने पे लिखा जाएगा बारात मता की बारात मता की बान दे खुबखुब आभार माननिय सांसादश्री साचा अर्थमा आजे संग प्रदेश माटे अईति हासीक सोनेरी दिवस उग्यों छे विश्वनी सौथी मोटी आरोग्य संभाल योजना एकले आयूश्यमान भारत प्रधान मंतरी जनारोग्य योजना आयोजनानो लाभ लेवा माटेनी पात्रता धरावता परिवारोने सोटका गोल्ड कार्ड इश्यू करवामा दमल दीव दाद्रा अने नगर हवेली समगर भारत मां सर्व प्रथम रहाचे अने आजे प्रतिकात्मक रूपे तेमाना केतलाक लाभ वर्थियोंने गोल्ड कार्ड अरपण करवा विननंती करिये छिये माननी अप्रधान मंतरी श्री ने मंच पर बोलाविये चे त्री रेखा निलेश पटेल आयुशे मान भारत ना अलाभार्थी जैमने गोल्ड काड अरपां करी रहया चे माननी अप्रधान मंत्री श्री श्री धीरु भाई दातु भाई पटेल श्रीमती मीना अर्विंद भाई वर्था श्रीमती अमीनिमें पटेल प्रेमीला सुकर कोटिया जिवन निर्वह करता प्रिवारों वन अधिकारों आपीने संग प्रदेश प्रशासने अहीना आदिवासियों ने गवरव अपावियूंछे। अलाभार्थियों हवे पोतानी जमीन पर खेती करीने पोतानी आवक वधारी शक्षे। विननती करीयचे माननिय प्रदान मंत्रिश्री ने केतेवों आ परिवारों ने वन अधिकार पत्र अरपण करे। श्रिमती पोवाणी बेन दसाम भाई रावटे। श्रिमती येमा बेन पांडु भाई पतारा। श्रीमती जैनी बेन सुरेश भाई मास्या। श्रीमती चंदन विनोद पोया। श्रीमती बाना बेन साका भाई भोया। आदि वासियों नी चेतना जगाडनार आपणा आधानिय प्रधान मंत्रिश्री ना हस्ते स्विकारी रहाचे वन अधिकार पत्रों। खुबखो बाभार माननिय प्रधान मंत्री श्री। दीव, दमण, दाद्रा, वनगर हवेली के लोगों का सालों का सपना था कि यहां पर एक मेडिकल कॉलेज हो। और आज हमारे लिए परमसोभाग्य की बात है कि माननिय प्रधान मंत्री जी के विशेश स्नेह और प्रयासों से हमारी ये प्रतिक्षा आज पूरी होगी। आज जिस ग्राउंड पर हम इकठे हुए हैं, बहां एक मेडिकल कॉलेज बनने जा रहा है, जिसका इशिलान्यास करने के लिए बिनती करते हैं माननिय प्रधान मंत्री जी से। मेडिकल कॉलेज का इशिलान्यास करने के लिए बिनती करते हैं। माननिय प्रधान मंत्री श्रीम नरेंद्र मोदी जी के करकमलों से हुआ दादरा और नगर हवेली में इस मेडिकल कॉलेज का शिला न्यास और उडान भरी उन हजारों बच्चों के सपनों ने जो वर्षों से मेडिकल की शिक्षा पाना चाहते थे इनकी आँखों की बढ़ती चमक और चहरों पर बढ़ती मुसकान माननिय प्रधान मंत्री श्रीम नरेंद्र मोदी को कोटी कोटी धन्यवाद दे रही है के अब इनके डॉक्टर बनने का संकल्प पूरा होगा आज प्रधेश को उसका पहला आधुनिक मेडिकल कॉलेज मिला है और देश को एक और इंसिट्यूट आफ एक्सिलन्स मिला है साहिली में श्री विनोबा भावे सिविल हॉस्पिटल से जुड़ा हुआ ये मेडिकल कॉलेज लगभग 18 एकर जमीन बद बनवाया जा रहा है दोनों प्रदेशों में पहले कुल मिलाकर मेडिकल की पढ़ाई के लिए साल में केवल 15 ही सीट्स हुआ करती थी लेकिन माननिय प्रदान मंत्री जी के दोनों प्रदेशों के लिए विशेश स्नेख के कारण अब इस साधनिक मेडिकल कॉलेज में 1500 मेडिकल स्टूदेंस MBBS की पढ़ाई कर सकेंगे इस संस्थान में हर प्रकार की तकनीक मौजूद होगी यहाँ लेटिस्ट लाब्स होंगी यहाँ अत्याधुनिक मशीन्स होंगी यहाँ रीसर्च और गहन अध्यान के लिए एक बड़ी लाइबरी का भी निर्मार किया जाएगा जिससे बच्चों को विस्तृत और संपूर क्यान मिल सके 189 करोड की लागत से तैयार हो रहे इस मेडिकल कॉलेज में विद्यार्थियों के सर्वांगीन विकास के लिए फुटबॉल ग्राउंट, टेनिस कोट, इंडोर स्विमिंग पूल की सुविधा के साथ एक जिम का भी निर्मार किया जाएगा यानि देश को स्वस्थ रखने वाले इन प्रतिभाशाली डॉक्टर्स के स्वस्थ का भी ध्यान रखा जाएगा नौजवानों को मेडिकल की पढ़ाई के लिए अब तक दूसरे राज्यों में जाना पड़ता था लेकिन इस मेडिकल कॉलेज और इसमें हर सुविधा से लैस रेजिदेंशिल हॉस्टल बनने के बाद माता पिता दिल से माननीय प्रधान मंतरी जी को धन्यवाद देंगे कि उनके बच्चे उनकी आँखों के सामने डॉक्टर बन पाएंगे अधूरे सपनों को पूरा करने की खुशी प्रधान मंतरी जी को आभार देती है बच्चों के जीवन की रोश्नी प्रधान मंतरी जी को आभार देती है ये मेडिकल कॉलेज दमन दीर एवं दाजान अगर हवेली के बच्चों के लिए वर्दान है हमारे देश के प्रधनमंत्री को मेरा कोटी कोटी दन्यवाद इतना अच्छा मेडीकल कॉलेज वह हमाई सिलाशा में स्टाट अप करने जाह रहे है तो फो थाइंग यू सो मज़ पो देट बहुत बहुत दन्यवाद माननिय प्रधनमंत्री जी और आप सभी को बहुत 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 बधाई के यहाँ पे एक मेडीकल कॉलेज बनेगा संगप्रदेश दीव दमाय दादरा इवं नकरहवेली के लोगों के सामाजीक व आर्थिक विकास को नई उचाई पर ले जाने वाली कुछ परियोजनाओं का इशिलान्यास करने के लिए बिनती करते हैं माननिय प्रधनमंत्री जी से दादरा और नगरहवेली दमन और दीव आज अपने प्रदेश के विभिन क्षेत्रों में समाज के हर वर्ग के लिए कई विकास कारियों की आधार शिला रख रहे हैं जो कल दादरा और नगरहवेली दमन और दीव के विकास का चहरा बनेंगे माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कर कमलो द्वारा प्रदेश के विकास के आने वाले कल का शिलान्यास हो रहा है तादरा और नगर हवेली में विकास के नए आधार शहीत चौक से नरोली चेक पोस तक की सड़क का नवीनी करण और सौंधरी करण प्रधान मंत्री आवास योजना के तहर 1232 घरवाले अफोर्डेबल हाउसिंग कॉंप्लेक्स पिपरिया से समर्वर्णी तक की सड़क का नवीनी करण और सौंधरी करण तादरा नरोली और खान वेल में तीन नए इंग्लिश मीडियम स्कूल्स तादरा तिघरा रोड और समर्वर्णी से रखोली रोड तक का नवीनी करण और सौंधरी करण CRF के अंतरगर 20.65 किलोमीटर की डिस्ट्रिक्ट रोड का नवीनी करण और सौंधरी करण तादरा पाटे लाद में इंटिग्रेटिड वॉटर ट्रीट्मेंट प्रोजेक्ट सिल्वासा में नाशनल हाइवे पर तीन फ्लाइओवर्स का नर्माण दमन और दीव में विकास के नए आधार रिंगनवाडा, कची गाम, दमनवाडा और आमबावाडी में नए स्कूल्स दमन फोर्ट में नवीनी करण और सौंधरी करण नानी दमन में स्थेत जेटी गार्डन का नवीनी करण मोटी दमन में चिल्रेन मेमोरियल गार्डन मांदोरकर स्टेडियम और मोटी दमन स्पोर्ट्स कॉंपलेक्स का पुनर विकास जमपोर सी फ्रंट में पुल के निर्मान की योजना मोटी दमन में धोलर जंशन से जमपोर बीच तक की सड़क के नवीनी करण की योजना मोटी दमन और नानी दमन में आधुनिक वेज़ेटेबल मारकेट, फिश मारकेट और शौपिंग कॉम्प्लेक्स दमन में वाटर सप्लाई दिस्टिबूशन का पुनर विकास दमन में देश का पहला वाक्यून टेक्नोलोजी आधारित आधुनिक सिवरेज लाइन प्रोजेक्ट, दीव में 26.72 किलोमीटर की सड़क का नवीनी करण दीव के अंडरग्राउंड सिवरेज सिस्टम फेज दू की परियोजना चक्र तीर्थ बीच पर INS खुकरी मेमोरियल पार्क का नवीनी करण दीव में नया फोर्ट सर्किट हाउस INS खुकरी मेमोरियल हिल का सौंधर्री करण दीव में मचुवारों के लिए बीचिंग प्लाटफॉर्म दाभेल, परियारी और खारीवार में नए स्कूल भवन आज जब माननिय प्रधान मंत्री जी के कर कमलों से लगभग 860 करोड की लागत वाले विकास कारियों की नीव रखी गई है तो प्रदेश ने एक उज्वल भविश्य की योर अपना पहला कदम रख दिया है आज के इस शुब अउसर पर संगप्रदेश दीव दमन दाद्रा वनकर हवेली को कुछ ऐसे विकास कारियों की भेट मिलेगी जिससे यहां का जन जीवन अधीक सुगम होगा लोगों की सुखाकारी में बढ़ोतरी होगी तो माननिय प्रधान मंत्री जी को बिंदी करते हैं इन विकास कारियों का लोकारपन करने के लिए आज दाद्रा और नगर हवेली दमन अर्द्यू ने अपने तीन सालों के आधक प्रयासों को सफल परिणामों में बदल दिया आज प्रशासन के कई प्रोजेक्स और परियोजनाओं का निर्मानकारी पूरा हो चुका है और वो लोगों को लाप पहुचाने के लिए तैयार है आज माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के करकमलो द्वारा लुकार पणकर हम ये परियोजनाओं ये सौगात प्रदेश की जंता को समर्वित कर रहे हैं ये हैं दाद्रा और नगर हवेली की परियोजनाओं अब नरोली, सामरवरणी, मसाथ, खरण पाड़ा गाउं के हर घर के नल में आएगा पीने योग्य पानी बारहा हेल्थ और वेलनेस सेंटर्स अब नुकर नुकर में लेगी लोगों को स्वास्थिकी सुरक्षा दमन गंगा रिवर फ्रांट फेज दू एंट्री अब सिल्वासा का दमन गंगा रिवर फ्रांट, प्रदेश की संस्कृती को प्रदर्शित करते हुए सुएज की वर्षों की परिशानी से सिल्वासा होगा मुक्त सिल्वासा नगरपाल का भवन, अब सरकारी काम होगा आसान Midday means centralized kitchen अब बच्चों को मिलेगा स्वस्त और पौश्टे का हाथ और जब तंदरुस्त हो तन तब तरक्टी करेगा मन गुद्मी और दपाड़ा में बालिका चाक्रावास अब प्रदेश की हर बच्ची रहेगी सुरक्षित और होगी आत्म सम्मान की रक्षा रिंग रूट से तू पिपरिया का निर्मान 28 आंगनवाडी का आदमिक नंद निर्मी परिवर्थन अब बच्पन होगा खुशहार चेक डैम्स का निर्मान खेती और सिचाई के लिए किसानों का जीवन हुआ आसान अब दियू में हजारों बच्चों को मिलेगी उच्चितम विद्या और होगा उनके उज्जवल भविश्य का निर्मान जरी कचिकाम सेत्म दमन गंगा नदी पर बना ये पुल लोगों की जीवन में लाएगा गती और जीवन बनेगा सरण मोटी दमन समुद्रतट सुरक्षा दीवार का निर्मान मोटी दमन में सुविज लाइन और सुविज ट्रीट्मेंट प्लान आज मोटी दमन को पहली बार मिल रहा है एक व्यवस्थित सुविज मानेजमेंट नेटवर्क यानि एक बड़ी समस्या का हुआ समाधान अब इस सेंटर के माध्यं से आदिवासी परंपराओं को मिलेगी सुरक्षा और आदिवासियों का बढ़ेगा मनोबल प्रधान मंत्री आवास योजना शेहरी अफॉर्डबल हाउजिंग कॉंपलेक्स बेगरों के लिए नए घरों का निर्मान श्रम योगी निवास परिसर प्रशासम की एक संवेधन शील पहर कारेरत वरकस को मिलेगा उनके सपनों का घर छे हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर अब लोगों को मेडिकल से विधा मिलना होगा और भी आसां आज माननिय प्रधान मुंत्री जी ने 561 करोड 31 लाख की लागत से बनी इन परियुजनाओं को लोगों को समर्पित करके प्रदेश के लोगों के जीवन में खुशहाली की शुरुआद की है जिसके लिए प्रदेश आपको करवद धन्यवाद करता है दीव, दमण, दाद्रा अने नगरहवेली माटे एक नवी आईटी पॉलिसी घडवा मावीशे जे सुशासन द्वारा विकास नीगती ने वधु तेज अने पारदर्शी बनावशे मानने ये प्रदान मंत्री श्री ने विनंती करिये छिए कि तेवो आ संग प्रदेशों माटे नी नवी आईटी पॉलिसी नूँ विमोचन करे मानने ये प्रदान मंत्री श्री नरेंद्रपाई मोधिये न्यू इंडिया माटे हेल्धी इंडिया अने डिजिटल इंडिया ने पन महत्वा आप्यों शे आरोग्य अने टेक्नोलोजी ना समन्वे रूप एक विशेश एप प्रशासन द्वारा तैयार करवा मावी शे मानने ये प्रदान मंत्री श्री ने विनंती के तेओ आप रिमोट कंट्रोल द्वारा लॉंच करे अनूठी और ग्रांतिकारी पहल है ये स्वास्ते सेवाई प्राप्त करने के तरीते में एक सुखत बदलाव लाएगा इस आप को आप स्टोर या प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है इसके बुक अपॉइट्मेंट फीचर से आप प्रदेश के किसी भी सरकारी अस्पताल से किसी भी डॉक्टर से अपनी सुविधा अनुसार अपॉइट्मेंट बुक कर सकते हैं और घर बैठे ओपीडी टोकन जेनरेट कर सकते हैं इतना ही नहीं इसके OPD स्टेटस फीचर से आप जान सकते हैं कि आपका नंबर कब आईगा Electronic Health Record option पर क्लिक कर आप अपने नए पुराने सभी medical records देख सकते हैं Lab Reports फीचर पर क्लिक करके आप पुराने या नए सारी test reports हासिल कर सकते हैं और Imaging Reports फीचर का उपियोग करके Radiology Reports जैसे X-ray, MRI, CT Scan आदी अब हमेशा आप के पास होंगी यानि अब किसी भी रिपोर्ट के खो जाने की चिंता नहीं और ये बिल्कुल भी जरूरी नहीं कि परिवार के हर सदस्य के पास ये आप हो Add Family Member option पर क्लिक करके आप अपने पूरे परिवार को एक ही आप से जोड सकते हैं Immunization Details के माध्यम से अपने बच्चों के टीका करण की स्थिती जान सकते हैं बले ही आप अपने या आपके माता-पिता के अगले चकप की तारीख या फिर गर्भवती पतनी की स्वास्थे जाच की तिती भूल चाएं लेकिन एम आरोग्य, नोटिफिकेशन और रिमाइंडर भेज कर आपको ये भूलने नहीं देगा साथ ही आप आयुश्मान भारत प्रदान मंत्री जन आरोग्य योजना से चुड़ी हुई प्रशासन की किसी भी स्कीम की जानकारी भी इस आप पर प्राप्त कर सकते हैं और एमरजेंसी में डॉक्टर की सलाह और अम्बूलेंस भी बुला सकते हैं याने स्वास्थे सेमाई और जानकारियां हर घड़ी बस एक क्लिक पर आज दिजिटल इंडिया के परियोजक माननिय प्रधान मंत्री द्वारा इस अतुल्य आप के शुभारंब के लिए प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी का कोटी-कोटी आभार माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी ने प्रेरणा थी स्वच्छ भारत अभ्यान आजे समक्रभ भारत नू जन अभ्यान बनी गयूंँछे कच्रानू बईज्ञानिक धबे विभाजन पण तेनू एक महत्वनू खटक छे स्वच्छ भारत अभ्यान के तहट सिल्वासा नगर परिशद और दाधरा नगर हवेली के ग्राम पंचायतों ने अपने क्षेत्र को कूड़ा और कूड़े दान मुक्त बनाने का प्रण किया है इस मुहिम के लिए पूरे नगर एवं छे पंचायतों में इंटिग्रेटिट सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट प्राजेक्ट की शुरुवात हो रही है प्रति दिन एक नियत समय पर घर घर से अलग-अलग गीला और सूखा कूड़ा पंद गाड़ियों में एकत्रित किया जाएगा सारी गाड़ियों में जीपियस लगाया गया है और कंट्रोल रूम से उनकी मॉनिटरिंग की जाएगी गीले कूड़े से जैविक खाद बनाई जाएगी और सूखे कूड़े को रिसाइकल किया जाएगा प्रशासन को गर्व है कि सौटन से अधिक कूड़े को प्रति दिन वैज्ञानिक प्रक्रिया से घाद में बदल दिया जाएगा स्वच्छ भारत अभियान में दादरा और नगर हवेली के प्रशासन और नागरिकों का ये महत्वपूर्ण कदम है आज जब इस मोहिम की शुरुआत स्वच्छ भारत के प्रणेता माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के करकमलों से हो रही है यहां का जन मानस खोशी से गदगद है दादरा और नगर हवेली के नागरिक और प्रशासन भारत और अपने प्रदेश को स्वच्छ बनाने के लिए प्रति बद्ध है सबका साथ सबका विकास इस विचार को सार्थक करने वाले आदाणिया प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र भाई मोदी देश की गती प्रगती और उन्नती के सुत्रधार है आयुशिमान भारत, उज्वला योजना, जनधनी योजना, स्वच भारत अभ्यान, आवास योजना जैसी अनेक सर्वजन स्पर्शी योजनाओं से आपने न्यू इंडिया की निव रखी है सु शासंद्वारा ट्रांस्फोर्मिंग इंडिया नो राजमार्गते यार करनार एक भारत, स्रेश्ट भारत ना स्वपन द्रष्टा, एवा माननी या प्रधान मंत्रे श्री नरेंद्र भाई मोदी आजे सिल्वासानी धर्थी पर पधार्याचे, त्यारे आवो तेमने आ आउकारवा माते निमंत्रित करिये शिये प्रश अशाक श्री प्रफुल भाई पटेल ले त्रू ठिला एक अठवार्या थी जारती आपने खबर बढ़ी से आजने प्रधान मंत्री श्री आपना आंगने बीजी पखत पधारी रहा है कारर्ण आप सवनी माटे बिल्कुल पस्त थी घरा वर्शों या अपनी भूख थी एक-एक सीट माटे आपने अभीरत प्रयास करो थी आपने मात्र पंदर सीट सुझी अपने पहुंची शेक्या आजादी ना सित्तेर वर्श पच्छी एना कारणी स्वाभावी कि रिदे समग्र प्रदेश माँ एक प्रकानू आनंद ने उस्सानू एक बातावरनों को प्रमाद्री ने प्रधान मंत्री ने सत्कार्वा मादे आज संग प्रदेश मां उद्योग्र हो ओए होडील आसोशेशन वाणा मित्रों होए प्रा शरकारी शाड़ा होए खांगी शाड़ा होए फुताना वेक्तिकेत मकान होए अब अधी जग्या हूपर शहर मां खूप द्रखरती रोश्णी करी गे और चैनले अपने समगर शेहर मा रोष्णी करी हुआ तो मित्रों महारूप आपने पर सुचन से कि तम्मे ए रोष्णी करिये तो प्रण आदेडे प्रधान मंत्री सिरी तो मारी आपने विलंते चेक पोताना आपनी पासे जे मोबाईल से ए मुबाईल मा टॉर्च आउन करी आई बेठेला तमामे तमाम लोगों पुताना मुबाईल मा पुतानी तॉर्च आउन करी आदेडे प्रधान मंत्री सिरी नो स्वागत करे अमनु सलमान करे अलेक दिवारी जेओ माहूल एट पर मोबाईल बाकी नहीं रहे जाए एट मोबाईल बाकी नहीं रहे जोए समग रहो अडियस मां पाछाडी बाजू आब आजू अजी बागी से बित्वा तमामे तमाम लोगों पुताना मुबाईल लिबेठे आउन करे अब आजू जी जे बाकी से मित्रो आजी पाछाडी बाजू बाकी देखाए चे अठा बंडाल मां एक दिवारी जेओ वातावर लोगों पुताए यह वो प्रयास करिये मित्रो अपनी मोबाईल लिबेठे ने ओन चालू अन राकी आधेड़ी प्रधान मत्री जीसे पर स्वागत करिये भारत मता की भा मतार पुल्श स्वागताओ यह वो अपने अजड़हर ती रोशनी साथे अने तालियोन अरशनाद साथे नवा बहाटना निर्माता सवासो करोण आदेश वासियोना रडे श्मरात बारत माताना साचा सपूत आपना सवनादन अधर्णी अप्रधान मंत्री श्री ने बारत मताके मंच पर विराजबान, दादरानगर हवेली और दमन दीव के प्रशासक, जिमान प्रफूल भाई पतेल, तौंसद में मेरे साथी, श्री नतु भाई पतेल, श्री लालु भाई पतेल, वल्चार से डॉक्टर केशी पतेल, महराष्टर से इसी राजेंद्र गाविजी और दमन दीव सेलवास के मेरे प्यारे भाई और बहनों, आज प्रधान सिवक के तौट पर मैं फिर एक बार आपके बीच हूँ, लेकिन उससे पहले भी यह दमन हो, दीव हो, सेलवास हो, यह के गाउं हो, कि मेरे लिए नहे नहीं है, कई बार आने का उसर मिला दादरान अगर हवेली और दमन दीव की सड़कों पर, कभी स्कूटर में फूमने का मोका मिलता था, यहां के खान पान रित्रिवाच, यहां के नागली, सब कुछ, जब यहां आता हो, तो पुरानी बाते यहां दाती है, आपके प्यार में मुझे अभिवूत किया, साथ्यों 2017 में, जब अप्रिल के महिने में, मैं आपके मिटाया था, तो अनेग योजनाओं का सिलान्यास किया था, मुझे खुशी हैं कि इतने कम समय में, अधिकाओं उसका कारिय पुरा कर लिया गया है, और उनमें से कई का आज लोकारपन किया जा रहा है, अज जब एक बार फिर आपके बीच हूँ, तो यहां चौदा सो करोड रुपिये से अधिक के प्रोदेश का लोकारपन और सिलान्यास किया गया, यह परियोजनाय, यहां की कनेक्टिविटी, इन्फास्ट्रक्चर, स्वास्त, और सिक्षा, परियाटान, संस्कृति, विराशार, इन सब अनेक पहलुए से जुड़ी हूँ, यहां के उद्योगों को बढ़ावा देने के लिए, आज यहां नई इंडिस्ट्रियल पॉलिसी और नई आईटी पॉलिसी भी लॉंच की गई, नए वर्ष पर इन उपहरों के लिए, आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई, भावियर बहनों, सबका साथ सबका विकास के मंत्र पर चल रही, केंद्र की सरकार, विकास की पंचधारा के लिए, पूरी तरह से समर्पीत है, बच्चों को पढ़ाई, युवाओं को कमाई, बुजुर्गों को दवाई, किसानों को सिंचाई, और जन जन की सुनवाई, ये हमारे लिए विकास का राजमार्ग है, मुझे देखकर भी खुशी होती है, कि पिछले पांच वर्षों में, दमन, दीव और दादरा नगर हवेली का अविकास, नई उचाई पर पहुँचा है, इन दोनों ही छेत्रों की एक नई पहचान बनी है, अनेक विशयों में, ये दोनों केंद्र, संग्य प्रदेश, व्यवस्ताओं में, अपूर्णता से निकल करके, पूर्णता की तरफ आगे बढ़े हैं, आज दमन, दीव और दादरा नगर हवेली दोनों ही खुद को खुले में सौच से मुक्त गोशिद कर चुके हैं, आज दोनों ही खेत्रों के हर गर में LPG कनेक्शन है, और दोनों ही केरोसीन फ्री गोशिद किये जा चुके हैं, आज दोनों उन्डियन टरिटरी के सभी घरों में पिजली कनेक्शन है, पानी का कनेक्शन है, आज इन दोनों क्षेत्रों में रहने वाले वो गरीब जो प्रदान मंत्री आवास योजना के तहट घर पाने के योग्य थे, उन्हें गरों की मंजुरी दी जा चुकी है, आज दोनों ही खेत्रों के वो लोग जिने आविश्यमान भारत योजना का लाप मिलना है, गोल्ड कार्ड जारी किये जा चुके हैं, साथ यो अगर मैं बीते तीन वर्षों की ही बात करूँ तो इन दोनों केंद्र साहसित प्रदेशों में करीब करीब नव हजार करोड रुपिये का निवेश किया गया है, नव हजार करोड आप कलपना कर सकते हैं, अब हमारा छेत्र कहां से कहां पहुँच रहा है, इस राची से अनेक परियोजनाय सुरू की गई है, अनेक को पूरा किया गया है, इसी कड़ी में आज यहां स्वास्त से जुड़े अनेक प्रोजेश का लोकारपन और सिलाध्यास किया गया है, आपके एक बहुत पुरानी मांग भी पुरी हुई है, दादरानगर हवेली दमन और दीव को आज हादी के इतने दस्वकों के बाद अपना पहला मेडिकल कॉलेज मिले आज तक दोनों केंदर सासित राज्यों को साल में सिर्फ पंदरा सिटे ही अलग-अलग जगाओं पर मिलती थी, अब इस प्रयां से 150 सिटे एक ही जगह पर इस नई मेडिकल कॉलेज में प्रारंब हो रहा है, इसका मतलब यह नहीं कि आगे चाल करके डेड़ सो पर ही रुकेगा, जैसे काम बढ़ेगा, स्टूडन की संख्या भी बढ़ेगी, कोशिस ये भी हो रही है कि बीना समय गवाएं एक वैपकल पीक बिल्डिंग से इसी वरसे ही मेडिकल कॉलेज शुरू किया जा सके, मुझे भी बताया गया है कि मेडिकल एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए, सिलवा सामय, पैरा मेडिकल की करीब, दाइसो और दबन में नर्सिंग की पचास सीटों की भी व्यवस्ता की गई है, इन प्रयासों से युवा साथियों का तो लाब होगा ही, यहां की स्वास्त सेवाओं को बहतर बनाने में भी मदद मिलेगी, साथियों, 200 करोड रुपिय की लागत से बनने वाले इस कॉलेज के अलावा, हेल तेवं, वैलनेस सेंटर्स का जो नेटवर्क यहां बनाया जा रहा है, उससे सामान या बिमारियों का उत्तम इलाज भी घर के पास ही संभव हो पाएगा, आयुश्मान भारत योजना के तहट बंद रहे दरजनों ऐसे हेल्ट एण वैलनेस सेंटर्स का भी लोकारपणी यहां किया गया है, भाई यो और भेनों, थोड़ी देर पहले यहां आयुश्मान भारत प्रधान मंत्री जनारों के योजना, उनके कुछ लाभारतियों को काड़ दिये गए हैं, दुनिया की इस सबसे बड़ी हिल्ट केर योजना की चर्चा आज पूरे विश्व में हो रही है, लोग इसे मोदी केर कह रहे हैं, कारण ये हैं कि इस योजना के तहट हर दिन देश्व में लगबग 10,000 से भी जादा गरीबों का मुप्त इलाज सुनिश्चित हो रहा है, अभी इसको सो दिन से थोड़ा उपर ही समय हुआ है, इतने कम समय में ही लगबग 7,000,000 गरीब मरीजों का अस्पताल में इलाज हो चुका है, साथियों दवाई के साथ साथ पढ़ाई की सुमिदाओं का भी विस्तार किया जा रहा है, थोड़ी देर पहले, यहां सिक्षा से जुड़े नए संस्तान आपको समर्पित किये गए है, दीव का एजुकेशन हब, इसके समाम ब्रवस्ताएं, यहां के युवाओं को घर के पास ही अच्छी सिक्षा उपलब्द कराने में मदद करेंगी, बाई और बैनों, तबाई और पढ़ाई के साथ साथ सरकार ये भी सुनिश्चित कर रही हैं, कि कोई भी गरीब बेघर न रहे, बिना च्छत को उसकी जिन्दगी ना हो, उसको रहने के लिए पक्का गर हो, प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट, गाव और शहरों के गरीबों को, अपना पक्का गर देने का एक व्यापक अभियान, देश भर में चल रहा है, इस संकल्ब की तरफ एक कदम और बढ़ाते हुए, दादरान अगर हवेली और दीव दमन में, आज अनेक घरों का लोकारपन किया गया है, इसके अलाबा, नए घरों के निर्मान कारे का सिलानयाद भी थोड़ी देर पहले किया गया है, इसमें दमन के इंडस्ट्रियल एरिया में काम करने वाले कामगार परिवारों के लिए बना हाउसिंग प्रोजेक्ट भी सामिल है, आज जिनके घर का सपना पूरा हुआ है, और जिनके घर बनने शुरूई हैं, उनको मेरी तरब से बहुत बहुत रदैपुरवक बधाई देता हैं, नए साल में नए घर का उनका सपना पूरा हुआ है, साथियों, बीते साड़े चार वर्षों में दादरा नगर हवेली जैसे छोटे से ख्षेत्र में एक हजार से अधिक शहरी गरीब आवास के लिए काम किया गया है, बनाए जा चुके, बीते साड़े चार वर्षों से, जिस कमिट्मेंट के साथ, जिस पीड और स्केल पर गरीबों के घर बनाने का काम चलना है, वो अभूत्पुरवा है, पहले की सरकार जहां अपने पांच साल में सिरब पचीस लाख गर बनवा सकी थी, वहीं हमारी सरकार अब पांच साल में एक करोड़ पचीस लाख से अधिक गरों का निरमार पूरा कर चुकी है, कहां पांच साल में पचीस लाख और कहां पांच साल में एक करोड़ पचीस लाख से भी ज्यादा, भाई और बेनों, ये भी सिरब चार दिवार्यों ही नहीं, इसमें सवभाग योजना के तहट बिजली का मुप्त कनेक्शन भी मिलता है, टॉइलेट पी रहोता है, कीचन में उजवला योजना के अंसरकर मुप्त LPG गैस कनेक्शन भी दिया जाता है, दादरान अगर हवेली की बात करू, तो यहां 13,000 बेहनों को मुप्त गैस कनेक्शन दिये जा चुके, इस प्रकार की तमाम सुविदाएं, गरीप के आत्म इस्वास को बढ़ाने में, सहायक सिद्ध हो रही है, सात्यों सामान्य मानवी का जीवन सरल और सुगम हो, इसके लिए देश के स्मार्ट व्यवस्ताओं का निर्मान हो रहा है, सिलवासा और दीव शहर को स्मार्ट सिटी बनाने के लिए अनेक योजनाओं पर काम चल रहा है, यहां की सडके हो, गलिया हो, सीवर और पानी की ववस्ता हो, साब सभाई की सुविदा हो, हर स्तर पर काम हो रहा है, फोड़ी देर पहले स्मार्ट सिटी से जुड़े अनेक प्रजेश का लोकारपन और सिलान्यास की आ गया है, साथ के और सिल्वासा तो इस पूरे खेतर की आर्थी गतिविद्यों का उरजा केंद्र है, अनेक उद्योग यहां पर है, और बविश में भी यहां उद्योगों में, उद्योगों में के लिए अनेक संभावनाये हैं, सिल्वासा नगर निगम का भवन हो, सिवेज ट्रिट्मेल प्लांट हो, कनेक्टिविटी को सुदद करने वाले प्रोजेक्ट हो, यह सभी यहां के जीवन को आसान बनाने वाले हैं साथियों, सिल्वासा के साथ साथ दमन और दीव भी विकास को रब्तार दी गई है दमन गंगा पर बने नए पुल, नई सिवेज लाइन और ट्रिट्मेल प्लांट जैसे सुभीदाओं से दमन वास्यों का जीवन सुगम होने वाला है वहीं मोटी दमन में बनी सी वाल, अब सागर की लहरों से आपकी सुरक्षा करने वाली है इससे मिंटी के कटान की समस्या बहुत कम होने वाली है साथियों पिछली बार जब मैं यहां आया था तो अनेक आदिवासी परिवारों को जमीन के पटे बाटे गए थे आज भी कुछ साथियों को जमीन के अधिकार पत्र सौंपने का आउसर मुझे मिला है भाई और बहनों जमीन हो जंगल की पैदावर हो पड़ाई लिखाई हो खेल से जुड़ी प्रतिवा हो हर स्तर पर आदिवासीों के कल्याण के लिए व्यापक प्रयास किये जा रहे है बंधन योजना के तहर जो जंगल की उपद है उसमें वेल्यू इडिशन और उसके उचीत प्रचार पसार के लिए देश पर में सेंटर बनाए जा रहे हैं जंगल से जो उपच आदिवासी बहन भाई खटा करते हैं उनका सही मुल्य मिल सके इसके लिए समर्थन मुल्य का दाइरा बढ़ाया गया है साथिवा आदिवासी समाज की कमाई के साथ साथ कल्चर के सवरक्षन के लिए भी कंभीर प्रयास हो रहे हैं आज भी यहां इके इतिहास और सांस्कुर्थिक विरासत चे जुड़े अनेप प्रोजेक्स का प्रारंभ हुआ है कल्चरल सेंटर हो पुराने किलों का सवरक्षन हो दीव में आयनेश खुकरी से जुड़े समारक स्थल हो यह निश्चित तोर पर स्थानी यह संस्कृति के सवरक्षन और उसके प्रचार प्रसार में अहम सिद्ध होने वाले हैं साथ्यों संस्कृति और गौरव इतिहास के यह समारक हमारी भावनाओं के प्रहरी तो है युवाओं के लिए रोजगार के अनिक अवसर भी बनाते हैं यह तुरिजम को ताकत देते हैं दादर और नगर हवेली में परियटन के लिए बहुत संभावनाएं हैं इस खेत्र को तुरिस्ट मैप पर लाने के लिए सरकार हर संभो प्रयास कर रही है सिल्वासम में बढ़े तमन गंगा रिवर फ्रंट के पीछे की भावना भी यही है अब यहां आने वाले परियटकों के लिए एक और आकर्षन का केंद्रा यहां बन कर तयार है इसके लावा यहां पर 200 स्क्वाइर मिट किलोमिटर का रिजर्व फॉरेस्ट एरिया भी है यह फॉरेस्ट एरिया टूरिजम इंडर्स्ट्री के लिए बरदान है मदुबन डेम के कैच्पमेंट एरिया में वाटर स्पोर्ट की एक्टिविटी को बढ़ाया जा सकता है नादरा और नगर हमेली की इंटरनेट कनेक्टिविटी भी बैतर हो इसके लिए यहां के प्रमुक टूरिस सेंटरों और अहम जगहों पर फ्री वाइफाई की सुविदा देने का प्रयाद चल रहा है साथ्यो टूरिजम के साथ पारंपारिक रोजगार के साधनों और संसाधनों को भी मजबूती दी जा रही है प्लू रिवालुशन स्किम के तहट मच्वारों के आई बढ़ाने के लिए सरकार काम कर रही है मच्वारे बहन भाईयों के लिए मच्वारी पकड़ना आसान हो मार्केट तक पहुँच आसान हो इसके लिए कोशिश की जा रही है मच्वारों की पारिवारी गनावों को आदुनिक मोटर बोर्ट में बदलने का काम चल रहा है मचली के उत्पादन के लेकर व्यापार तक की व्यवस्ताओं को बहतर बनाने के लिए मच्छवारों को आसान और सस्ते रून के लिए एक विशेश फंड बनाया गया इस फंड के माध्यम से करिब साड़े साथ हजार करोड रुपे की व्यवस्ता की गई है भायों और बैनों आज गरिवों के लिए आदिवाश्यों के लिए मध्यमपर के लिए जितने भी योजनाय चल रही है उनके मुल में सबका साथ सबका विकास यही हमारी प्रेणा है जबकि वो दल जिसने दसकों तक देश में सरकार चलाई वो हर काम में अपनी या अपने परिवार की संभावनाएं देखता था यही कारण है कि वहां काम से ज़्यादा नाम पर जोड़ दिया गया साथ यह इस पूराने सरकारी संसकार को आदतों को हमने बदला है हमने नाम के बजाए काम पर ध्यान दिया है आज सरकारी योजनाओं का नाम क्या होता है यह दिखाता है कि हमारी नियत जंता के विकास की है परिवार के विकास की हमारी न संस्कृती है न हमारा इरादा है और मेरे लिए तो यह सवासो करोर देश्वाजी यही मेरा परिवार है और सवासो करोर देश्वाजों का कल्यान यही मेरे लिए कल्यान का मार्ग है सांत्यों यहीं साब नियत और स्पस्त निती इनको जरा खटक रही है मोदी सरकारों के पुराने सवस्कारों को क्यों बदल रहा है इससे इनको तकलीप हो रही है इन्हें दिक्कत है कि मोदी प्रस्टाचार के खिलाब इतनी कड़ी कारवाई क्यों कर रहा है करना चाहिए नहीं करना चाहिए प्रस्टाचार के खिलाब लड़ना चाहिए नहीं लड़ना चाहिए देश को प्रस्टाचार से मुक्ति दिलानी चाहिए नहीं दिलानी चाहिए इन्हें परेशानी है कि सत्ता के गलियारों में घुमने वाले पिचोलियों को मोदी ने बहार क्यों निकाल दिया इन्हें गुस आंग रहा है कि मोदी गरीबों का अधिकार छिनने वाले उनके राशन, उनकी पेंशन, उनको मिलने वाले हग इसके हडपने वाले बिचोलिये दलालों को बाहर क्यों कर रहा है और अपने इसी गुसे की वज़े से अभी ये लोग एक महा गढ़बंदन बनाने की कोशिश कर रहे हैं हालत ये है कि जो पहले कॉंग्रेस को पानी पी पी कर कोशते थे वो भी एक मंच पर आ गए है साथ यो ये महा गढ़बंदन जरम मोदी के खिलाब ही नहीं ये देश की जन्ता के भी खिलाब है अभी तो ये पूरी तरह साथ आये भी नहीं लेकिन हिंसे दाली पर कैसे मोलभाव चल रहे हैं पहली बार बोट डालने वाला मारे देश का युआ इन बातों को बहुत बारिकी से देख रहा है और इन लोगों के आँख में कोई दुल जौक नहीं पाएगा साथियों इन लोगों की दुनिया मोदी से नफ़त से सुरू होती है और मोदी को गालियां दे करके समाप्त हो जाती है मेरी दुनिया मेरी सुवे सबासो करोर देश वाच्यों के कल्यार के संकल्प के साथ हो जुशुरू होती है और दिन धार पसीना बहा करके जब राज को सोने जाता हूँ आज कितना अच्छा काम किया इसी पे लगा रहता हूँ मेरा आदी भी वो ही है मेरा अंत भी वो ही है इनकी दुनिया अपने परिवार को अपने भाई भतियों को आगे बढ़ाने पर केंद्रित है और बड़े गर्व के साथ गोशित किया जा रहा है भायों भनो मेरी दुनिया तो मेरे सबासो करोड देश वासी आगे बढ़े उसी के लिए सबाएगा इनकी दुनिया में भारत के विकास के लिए विजन नहीं है भारत के भविश्य की बात नहीं है वही मेरी कोशिश भारत को 21 सजी में दुनिया का स्रेश्ट अतम देश बनाने की है भाई और भेहनों अपने परिवार अपनी संतनत को बचाने के लिए ये कितने भी गठबंदन मना ले अपने करमों से ये नहीं भाग सकते है उनके कुकारमा डगर डगर पर उनका पीछा कर रहे हैं वो बच नहीं सकते हैं सिर्म बोधी का विरोग इनकी स्वार्थ की राजलिती को अख़बारों में जगा देजेगा मिडिया में चमकते रहेंगे लेकिन देश की जनता के दिलों में देश को स्तबा करने वाले लोग कभी भी जगा नहीं बना पाएंगे भाई यो बैनो आपको शाहिद पता नहीं है जो लोग जनता से उखड़ जाते हैं जनता जब उनका मिजाज बदल देती है जब उनके पैरों की जमीन खिसकते लगती है तो आकुल व्याकुल हो जाते हैं पूरे हिंदुस्तान के सारे लोगी खट्टे हो गए एक एमेले वाली पार्टी उसके निंद हराम करके रख दी हैं क्योंकि ये सत्य के मार्क पर चलने वाले हम लोग हैं एक एमेले होने के बावजुद भी हिंदुस्तान का सारी जमार्ट वहाँ खट्टे हो करके बचाओ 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 इसके नाले लगा रही है मैं पश्चिम बंगाल की जनता को बढ़ाई देता हूं मैं पश्चिम बंगाल की भारतिय जनता पांची को बढ़ाई देता हूं एक अकेले आमेले ने इतनी छोटी सी पार्टी ने गलत काम करने वालों की निंद हराम कर दी हैं उनकी जमीन खिसक रही है, डर के मारी खंटे हो रहे हैं। खाये मैंनों, ये लोग, ताना साह इतना ही नहीं, पस्चिम मंगाल हो केरन हो, दगर दगर पर जुल्म शाही है। जिस पस्चिम मंगाल में पॉलिटिकल पारजी को उसका कारिकम करने लिए रोक लगा दी जाती हो, हर प्रकार के अलोकांत्रिक प्रक्रिय की जाती हो, लोग तंत्र का गला गोर दिया जाता हो, लोग तंत्र को बचाने के भाषन देते हैं तब मुझे इतना ही कहना है जब पूरे पस्चिम मंगाल का चित्र देखता हो तो मैं तो इतना ही कहूंगा कि लोग तंत्र का गला गौंटने वाले पंचाय के चुनाओं में नामांग करने के वालों को मौट के खात उतार देने वाले जब लोग तंत्र बचाने की बात करते हैं तब देश के मुझे निकलता है वाह क्या सीन है साथियों ये लड़ाई सकारात्पग सोच और नकारात्पग रवये के बीच की है ये लड़ाई विकास और ब्रस्ताचार के बीच की है ये लड़ाई जंता और महागडबंदन के बीच की है भाई और बहनों सकारात्पग सोच के साथ सही प्रयास ही नए भारत के निर्मान का रास्ता है इसी रास्ते पर हम सभी को देश के जन जन को तेज गती से चलना है ये पाजिटिविटी नए बरस में हमारे मन मस्तिष्क May देश के कौने कौने में बढ़ रही है इसी कामरा के साथ देश को नए उचायों पर लेगे ने के साथ हम आगे बढ़ रहे हैं और भाईयों भहनों, आप देख रहे हैं, मैं सुबह से चल पड़ा हूँ, भारत की सेना को मेकिन इंडिया का लाब मिले, भारत की सेना के पास मजबूत टैंक देश से बनी हुई हो, कभी सुबह जाकर के उनकी चिंता करता हूँ, देश की सेना के ताकच बढ़ाने के लिए, तो आज अभी दिव दमण में आकर के, यहां की जन सुरच्छा के लिए, यहां की युवा पीडी को मेडिकल कॉलेज मेले, इसके लिए काम कर रहा हूँ, भाईयों भेनों, कलकत्ते में लोग मिलकर के, दल बचाने का जुगार कर रहे हैं, और मैं आपके बीच आकर के, दे जान से लगा हुआ हो, यह फर्क साब है दोटों, यह फर्क साब है, वो खुद को बचाने के लिए, सहारा ढूल रहे हैं, मैं देश को आगे बढ़ाने के लिए, सब का साथ, सब का वितात लेकर के चल पड़ा हूँ, और आज, इतने छोटे से दीव दमण में, लाखों की सादाद में आकर के आपने जो आसिरवात दिये हैं, जो प्यार दिया है, यही हिंदुस्तान का मिजाज है भाईो, यह दीव दमण, यह लगू भारत है, हिंदुस्तान का कोई कोना ऐसा नहीं है, जिसके लोग यहां नहीं रहते, मैं अभी आ रहा था, मुझे काड़ी से आ मैं पैदल चल के उनको प्रणाम करता हुआ, आपके बीश पहुछ गया भाईयो, यो कि हमें देश को आगे बनाना, भाईयो मैं नो दल के लिए मरने मिटने वाले बहुत लोग होंगे देश के लिए मरने मिटने वाले हम आपकी सब्सक्राइब को फूरा करने के लिए आपको समर्पित है आपके आथिरवात के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करते हुए मेरे साथ पुरी ताकत से बोलिए भारत माता की भारत माता की बहुत भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत दन्यवाद मालिया प्रदान मंत्री जी संग प्रदेश, दीव दमन और दादरावन अगरहवेली प्रशासन की और से लाखो की संख्या में आज उंती हुई ये जनमेदनी की और से आपको प्रणाम करते हैं, अभिनंदन करते हैं, दन्यवाद करते हैं यही है साफ दियत सही विकास का परिणाम के आज जन्यता के चरणों में इतनी सारी विकास लक्षी परियोजनाओं का आज शीरा निया स्वर्लोकार पर हुआ, फिरेंग मार, हम सबकी और से बहुत बहुत दन्यवाद इतना अभियक्त करने हैं, मानरी अब्रदान मंत्री जी, आप सभी का बहुत बहुत दन्यवाद आप से बहुत करने हैं